भारत में बॉलकेनोस? जी हाँ, एक नहीं, दो नहीं, पूरे आठ हैं, जिसमें से एक है एक्टिव बॉलकेनों और दूसरा है डॉर्मेंट, ये दोनों अंडमान सागर, बंगाल की खाड़ी में इस्थिद, अलग-अलग जुआलमकी दूइप हैं, जो यूनियन टेरिट्री अंडमान और निकोवारा आइलेंड के अंतरगात आते हैं, और बाकी के छे हैं एक्स्टिंक्ट, जो भारत के अलग-अलग हिस्सों में पाए जाते हैं, जो आलमकीयों को सक्रिय, एक्टिव, सुप्थ, डॉर्मेंट और बिलुप्थ, एक्स्टिंक के रूप में बाता गय एक्टे बालकेनों वो हैं, जो कभी भी फट सकते हैं, डॉर्मेंट बालकेनों हजारों बड़सों तक भी नित्रालू रह सकते हैं, और फिर अचानक फूट पढ़ते हैं, उन्हें कम नहीं समझना चाहिए, एक्स्टिंक्ट बालकेनों वह हैं, जिसे मैगमा, पिगली नहीं होती है, और इनका फटने का कोई डर नहीं होता है, भारत के वालकेनों देखने से पहले, वीडियो को जरूर लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, बैरन आइलेंड, अंडमान सागर में बैरन आइलेंड नामा के एक आइलेंड है, और यह भारतिय उप पहचाना जाने वाला एकमात्र एक्टिब जॉला मुखी है, यह भारतिय संग में अंडमान और निकोवर आइलेंड का एक हिस्सा है, और छेत की राजधानी पोर्ट ब्लेयर से 138 किलोमीटर उत्तरपूर में इस्तित है, जॉला मुखी का पहला ग्याद बिसफोर्ट 1787 में हुआ था, तब से जॉला मुखी 10 से अधिक बार फट चुका है, सबसे हालियर विसफोर्ट 2023 में हुआ था, नार कॉंडम नार कॉंडम अंडबान सागर में इस्तित, एक छोटा निश्क्रे डॉर्मेंट जॉला मुखी दूइप है, आइलेंड की चोटी ओसत समुद्र तल से 710 मीटर उपर है, और ये एंडिसाइट से बनी है, ये अंडबान आइलेंड का हिस्सा है, जिसका मुख्य भाग बस्च और मध्य अंडबान जिले के अंतरगत आता है, जो भारते केंज सासित प्रदेश अंडबान और निकोवर्ट दूइप समुद्सा है, राची बालास द्वीब, बारतांग द्वीब का दूसरा नाम भी है, बारतांग में भारत में मिट्टी के जॉला मुख्यों का एक मात् हैं, माना जाता है कि 2005 में हुए हालिया विसफोर्ट 2004 के हिंद महसागर भूकम से जुड़े थे, धिनोधर हिल्स गुजरात के कच्छ जिले के नक्तराना तालुका में नानी अरलगाओं के आस इस्तित पहाड़ियों की एक संकला है, इन पहाड़ियों को निर्मान जो आलमो पूटी, भूब बैग्यानिक विशेशताओं के लिए जाने जाती हैं, धोशी हिल, धोशी हिल एक बिलुप्त चौला मुखी है, जो अराबली परबत्रंगला के उत्तर पस्चमी छोर पर अकेला खड़ा है, जिसकी उचाई आसपास की भूमी से लगबग 345 से 470 मीटर तक है, ये प्रीकेम्बिन मेलैनी इग्नियस लॉक से संबंधित है, धोशी हिल, हर्याना और राइस्थान की सीमा पर इस्तित है, हर्याना का भाग दक्षण में महिंदरगन जिले में, राइस्थान का भाग उत्तर में जुन्जनु जिले में इस्तित है, धोशम हिल्स हर्याना के अलबर छेट में इस्तिस हैं और और ऑस्तन 207 मीटर की हुजाई पर इस्तिस हैं और लगबग 732 मिलियन बर्ट पहले ज्वालमकी गर्दिविदी के से आकार लिए हैं दोसी हिल की तरह दोशम हिल्स को बिलुप्त माना जाता है और यहां कोई बर्टमान जॉला में की गर्दिविदी नहीं है मुख्य तुशाम हिल्स इस त्रेडी की दूसी सबसे बड़ी पहाड़ी है इसमें प्राचीन सिला लेक, शैल चित्र और पानी के जरने और चोटी पहाड़ी जीले है यह हर्याना के प्रमुक जैब विवित्ता इस्तिलों में से एक है लोग तक लेक, लोग तक जील भारत के मडिपूर राज्य में स्थित एक मीठे पानी की जील है लोग तक जील से बाहर निकलने का एक मात रास्ता, उनका मेल चैनल के माध्यम से है मडिपूर नदी और कई छोटी सायक नदियां जील को पानी देती है लोग तक जील एक सोपर जौला मखी कालडेरा ये कड़ाही के आकार का एक बड़ा गड़ा है जो जौला मखी फटने और मैगमा कच्छ के खाली होने के तुरंद बात बनता है इस भारते जौला मखी के इस्तिति अग्यात है इसलिए हम नहीं जानते कि ये भारत में एक सोप्त जौला मखी है ये भारत में एक सक्क्रे जौला मखी है देककन प्लेटियू अधिकांस जौलमकी विश्फोर्ट बस्चमी घाटों पर हुए और अनुमान है कि लावा प्रभा बहुत बड़ा था और आधुनिक भारत के लगवग आधे इससे को कवर करता था यह एक बिलुप जौलमकी है जो लगबग 66 मिलियन बर्स पहले फूटा था इसे दुनिया का सबसे बड़ा जौलमकी प्रांतों में से एक माना जाता है दोस्तों अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें धन्यवाद